गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम क्लास सेवेंथ की SOCIAL SCIENCE की वर्कशीट नंबर फाइव को कंप्लीट करेंगे। बेटा इस वर्कशीट में हम मानव पर्यावरण के बारे में पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। मनुष्य पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और अपनी आवश्यकताओं के अनुसार इसे बदलता रहता है। बच्चों जो मनुष्य है अपने पर्यावरण मतलब अपने आसपास की जो भी चीज़ें हैं और जो पर्यावरण है हमारा उसके साथ पारस्परिक क्रिया करता रहता है। वो कुछ ना कुछ उसमें बदलाव करता रहता है और अपनी आवश्यकताओं के अनुसार जो भी उसे बदलाव करना है वो उसमें चेंजेस करता रहता है। प्रारंभिक मानव ने स्वयं को परि-, प्रकृति के अनुरूप बना लिया था। अब जो शुरुआती मानव था, प्रारंभिक मानव था, उसने अपने आप को प्रकृति के अनुसार बदल लिया था, प्रकृति के अनुसार ढाल लिया था। उसे जैसा खाना मिलता था, तो जैसे हमारे आदि मानव है वो, अ, शिकार करके खाते थे, कच्चा ही मांस खा जाते थे, पेड़ पत्ते जो हैं उनके कपड़े बना के पहनते थे और गुफाओं में रहते थे, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे शिकार की तलाश में, भोजन की तलाश में। उनका स-, जीवन सरल था एवं आसपास की प्रकृति से उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती थी और जीवन जो था वो बिल्कुल सरल था, सिंपल था। और जो भी आसपास के जो भी प्रकृति से उनको जो भी चीज़ें मिलती थी उनसे उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती थी। जो कच्चे फल फ्रू-, थे वो उनको खाते थे, सब्जियों को खाते थे, कंदमूल खाते थे और गुफाओं में रहते थे, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो वो कोई बदलाव नहीं करते थे। लेकिन धीरे धीरे जो है उन समय के साथ कई प्रकार की आवश्यकताएँ बढ़ी और मानव ने पर्यावरण के उपयोग और उसमें परिवर्तन करने के कई तरीके सीख लिए। अब धीरे धीरे मा-, जो आदि मानव था उसने आग जलाना सीखा, फसलें उगाना सीखा। जब उसने फसल उगाना शुरू किया तो एक जगह पे रहना शुरू किया, क्योंकि उस फसल की देखभाल के लिए उसको वहाँ पे रुकना भी पड़ेगा। जब उसे, अ, पता लग गया कि हम भोजन उगा भी सकते हैं, फसलें उगा सकते हैं, और जैसे जैसे उसने फसलें उगाना शुरू किया और वहाँ रहना शुरू किया, अब रहना शुरू किया तो उसको घर की ज़रूरत होगी, कपड़ों की ज़रूरत होगी। तो इस तरह से उसने परिवर्तन के अलग-अलग तरीके सीख लिए। धीरे-धीरे आग जलाना सीखा, आग जलाने से उसको जो भोजन था वो पकाना आ गया। इस तरह से बहुत सारे परिवर्तन उसने किए। अब जैसे फसल उगाने के लिए जंगल जो थे वो साफ़ करने पड़ते थे, तो पेड़ों को काटना है धीरे-धीरे, तो बहुत सारे इसी तरीके से जो मनुष्य है आज का वो भी ऐसे परिवर्तन करता है अपनी आवश्यकताओं के अनुसार। जो जंगल है उनको काट देता है रहने के लिए, जगह बनाने के लिए और, अ, कृषि के लिए। उसने फसल उगाना, पशु पालना एवं स्थायी जीवन जीना सीख लिया। पहले तो वो भोजन की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे, लेकिन उसने फसल उगाना सीखा, फिर उसने जो पशु थे उनको पालना सीखा और स्थायी जीवन मतलब एक जगह पे रहना सीख लिया और उसी पैटर्न को अपना अपनाना शुरू किया। उसने अपनी आवश्यकताओं से अधिक चीज़ों का उत्पादन या बनाना शुरू कर दिया और उन चीज़ों का व्यापार करना शुरू कर दिया। और धीरे-धीरे उसने क्या किया, अपनी आवश्यकताओं से ज़्यादा चीज़ों का उत्पादन क-, शुरू किया, उनको ज़्यादा मात्रा में बनाना शुरू किया और जब वो ज़्यादा मात्रा में थी तो उन चीज़ों का व्यापार करना शुरू कर दिया।
अब बात करते हैं बेटा वस्तु विनिमय पद्धति। तो जो वस्तु विनिमय पद्धति होती है उसमें क्या होता है बेटा, वस्तुओं की अदला बदली होती है कि एक वस्तु के बदले में हम दूसरी वस्तु ले लेते हैं, उसमें धन का प्रयोग, पैसे का प्रयोग नहीं होता। अगर हमें कोई चीज़ लेनी होती है तो पहले के समय में क्या होता था, वस्तुओं के बदले में वस्तु ली जाती थी। मान लो मुझे गेहूँ चाहिए और किसी व्यक्ति को चावल चाहिए, अब मेरे पास चावल है और तो मैं ऐसा व्यक्ति ढूंढूंगी जिसके पास गेहूँ है और उसे चावल लेने हैं, तो हम आपस में अपनी चीज़ों को एक्सचेंज कर लेंगे। इसी तरह से इस चित्र में भी दिखाया गया बच्चों के इस व्यक्ति के पास फ्रूट्स हैं और इस बच्चे, इस व्यक्ति के पास मुर्गा है, तो ये इसको मुर्गा दे के ये फ्रूट्स ले लेगा, तो इन दोनों की आवश्यकताएँ पूरी हो जाएंगी। लेकिन इस पद्धति की एक कमी भी थी कि हम जो है इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाता था और ये जो वस्तुओं का दोहरा जो संयोग है वो मिलना मुश्किल हो जाता था कि एक व्यक्ति को जो चाहिए वो दूसरे व्यक्ति के पास होना ज़रूरी होता था और उस व्यक्ति के पास उस चीज़ की कमी भी होनी चाहिए, उसको ज़रूरत होनी चाहिए जो हमारे पास है। तो इस तरह से आदान प्रदान जो था वो बहुत मुश्किल हो जाता था। अब मुद्रा यानी कि पैसे के आने से, जो भी हमारे ये नोट हैं, सिक्के हैं, जो मुद्रा जब बन गई तो उसके आने से वस्तु विनिमय प्रणाली की जो ये समस्याएं थी वो दूर हो गई, क्योंकि अब हमें ढूंढना नहीं पड़ता था कि हमारी वस्तु के बदले में कोई हमें वस्तु दे, हम सीधा पैसे लेकर उस वस्तु को खरीद सकते हैं। अब आज के समय में जैसे हमें कोई ज़रूरत होती है किसी सामान की, तो बच्चों हम क्या करते हैं, सीधा पैसे लेके मार्केट में जाते हैं और सामान ले आते हैं। ऐसा तो नहीं होता ना हम दूसरे व्यक्ति को ढूंढें कि कोई हमारा सामान ले ले और हम उसके बदले में अपना वो सामान लेके आएँ। तो मुद्रा के आ जाने से इन सारी चीज़ों की जो समस्याएं थी वो बहुत दूर हो गई। अब जो वस्तु विनिमय पद्धति थी उसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी होती थी जो ख़राब हो सकती थी। अब मान लो जो ये फ्रूट्स हैं उसको जो अपने बदले में उसको सामान चाहिए था, तो ये फ्रूट्स तो अगर नहीं कोई लेता तो कई दिन में ख़राब हो जाएंगे, तो इसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो मुद्रा के आ जाने से ये सारी समस्याएं भी दूर हो गई। और आजकल प्लास्टिक मनी यानी कि डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड आपने देखा होगा बच्चों, आपके पेरेंट्स के पास भी होगा, या फिर ये सारी चीज़ें हम बहुत इस्तेमाल करते हैं आजकल के टाइम में। ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र का भी उपयोग किया जाता है। तो आजकल हम पैसे की जगह पर प्लास्टिक मनी यानी कि अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड्स को इस्तेमाल करते हैं। शॉपिंग के लिए हम मार्केट भी जाते हैं तो अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड को ही लेकर चले जाते हैं और उससे शॉपिंग होती है। पहले हमें बहुत सारा पैसा लेके जाना पड़ता था शॉपिंग के लिए और उसमें पैसा गुम होने का, चोरी होने का भी डर रहता था, हमारे जो पैसे हैं उसके फटने का भी डर रहता था। तो अब ये सारी चीज़ें भी हमारे लिए आसान हो गई। हम घर बैठे ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं, हमारा कोई भी सामान मंगा सकते हैं हम ऑनलाइन, हम थकते भी नहीं हैं, हमारा टाइम भी बच जाता है और हमें कहीं जाना भी नहीं पड़ता।
मानव ने अन्य लोगों के संपर्क में आना शुरू किया। अब धीरे धीरे जब ये चीज़ें विकसित होने लगी तो उसने दूसरे लोगों के संपर्क में आना शुरू किया और अपनी सुविधाओं और विभिन्न उद्देश्यों के लिए अब उसने खुद का एक वातावरण बनाया। अपनी सुविधाएँ और विभिन्न उद्देश्य जो भी हैं उसके उसके लिए खुद का एक वातावरण बनाया। अब बच्चों आप खुद देखो, हमें जो है हम अपने काम अकेले नहीं कर सकते, हमें अपने कामों के लिए, अपनी आवश्यकताओं के लिए दूसरे व्यक्तियों की भी ज़रूरत पड़ेगी। जैसे हमारे शिक्षा चाहिए, हमें पढ़ाई के लिए स्कूल चाहिए, टीचर्स चाहिए, बीमार हो जाते हो तो हमें डॉक्टर्स चाहिए, पूजा के लिए मंदिर चाहिए, पैसा रखने के लिए बैंक चाहिए, और बहुत सारे जैसे पुलिस है, स्वास्थ्यकर्मी है, इन सभी चीज़ों की सरकार की हमें ज़रूरत पड़ती है। हम अकेले नहीं कर सकते हैं सारे काम। जैसे भोजन के लिए हमें किसान पर निर्भर रहना पड़ता है। जब किसान खेती करेगा, ऐसा तो नहीं है हम खुद ही जाके खेती करने लग जाए, फिर हम उससे कटाई करें, वो सारी चीज़ें करें, तो हम अकेले सारे काम नहीं कर सकते। तो इसी तरह से ये जो चित्र है हमें नीचे दिया गया है वो मानव पर्यावरण के कुछ उदाहरण को दिखाता है कि मनुष्य जो है इन सबसे जुड़ा हुआ है। तो मानव पर्यावरण के क्या हिस्से हैं बच्चों? शिक्षा, विद्यालय है, हमारा बैंक हमारे मानव पर्यावरण का हिस्सा है, धर्म हमारे मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों में हम जाते हैं, अलग अलग धर्मों की पूजा करते हैं, हमारे समुदाय डॉक्टर, नर्स, पुलिस, सफाई कर्मचारी, टीचर्स, ये सब हो गए। परिवार हमारा, वो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट एक हिस्सा है मानव पर्यावरण का। व्यक्ति जो भी हमारे आसपास के हैं वो हमारे लिए बहुत लाभदायक है, उनसे हमारी आवश्यकताएँ की पूर्ति होती है, उनके बगैर हमारे काम नहीं होते हैं। और फिर राजनीतिक स्थिति, जो भी हमारे देश की राजनीतिक स्थिति है उस पर हमारा जीवन बहुत ज़्यादा निर्भर करता है, हमारी सरकार पर निर्भर करता है। तो बेटा ये सब हमारे मानव पर्यावरण के भाग हैं। अब यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया गया है कि लॉकडाउन की परिस्थितियों को याद कीजिए और निम्नलिखित तालिका को पूरा कीजिए। अब बच्चों जब लॉकडाउन की स्थिति हो गई थी तो अब देखो हम बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर रहते हैं अपने काम को करने के लिए, लेकिन उस समय में कुछ लोग ऐसे थे जो काम कर रहे थे, लेकिन कुछ ऐसे थे जो जिन कामों को, जिन चीज़ों को बहुत बिल्कुल ही बंद कर दिया गया था। लेकिन फिर भी हम बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनके बगैर हमारे काम नहीं हो पा रहे थे संभव। तो कौन काम करता रहा था, हम हम ये बताना है यहाँ पर कि मानव पर्यावरण का वह हिस्सा जो कार्य कर रहा था और मानव पर्यावरण का वह हिस्सा जो कार्य नहीं कर रहा था। तो हमारे डॉक्टर, नर्स, पुलिस ये सब उस समय पे काम कर रहे थे और हमारे बात करें पार्लर की, सिनेमा हॉल की, ये सब बंद हो गए थे। तो इसका आंसर आपको इस तरह से लिखना है बच्चों। मानव पर्यावरण का वह हिस्सा जो कार्य कर रहा था, डॉक्टर, नर्स, पुलिस, सफाई कर्मी, अध्यापक, और मानव पर्यावरण का वह हिस्सा जो कार्य नहीं कर रहा था, वकील, रिक्शा चालक, मजदूर, पार्लर, सिनेमाघर और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी जो उस समय काम नहीं कर रही थी।
तो यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स को कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आ गई है, वर्कशीट अच्छे से समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बाय बाय बच्चे, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।